दोस्तों यदि आपने बिहार DLR 2024 का फॉर्म भड़ा था तो आपके लिए खुसखबरी निकल कर आ रही है क्योंकि बिहार DLR का Admit Card जारी कर दिया गया है इस वीडियो में मैं आपको पूरी जनकारी बताऊँगा कि इस Admit Card को आप कैसे डाउनलोड कर सकते है Admit Card डाउनलोड करने के बाद आपको आगे की परकिरिया क्या करनी है आप जब एक्जाम देने जाएंगे तो क्या क्या लेकर जानी है तमाम जनकारी मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ अंतर तक जूरे रहिएगा पूरी जनकारी अगर डीटेल में समझना है तो वीडियो पसंद आए तो इससे लाइक भी कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोफ्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा ताकि ओ भी अपना Admit Card डाउनलोड कर पाया है ऐसे लगातार latest update अगर आप पाना चाहते है तो WhatsApp चैनल टेलिग्राम का link description box में है आप जरूर जूर जाएए जैसे आगे आपका result आएगा आगे आपकी counselling पर किरिया होगी इन तमाम detail को मैं आपको step by step इस चैनल पर वीडियो के मादर हमसे बताऊंगा जिससा आपको कहीं भी भवेस में कोई भी update छूटेगा नहीं अगर जोईन करेंगे तो भवेस में अगर छूटता है तो फिर आपका नमांकन भी नहीं हो पाया तो इसलिए जोईन कर लिजे ये आप डाउनलोड कैसे कर पायांगे फिर बहुत सारी जनकारी मैं आपको बताऊंगा क्या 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 लेकर जानी है कहां आपकी center है कब परिक्षा है reporting timing क्या है तमाम जनकारी मैं आपको बताने जा रहा हो देखिए इसके लिए आपको अपने mobile या laptop में जो भी browser है उसे open करना ह गूगल में टाइप करना है online update htm आपके सामने online update htm.in का या official website खुलेगा इससे आपको open करना है और नीचे आना है यहाँ पर admin card वाले सक्षन में बिहार DL at admin card का link मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है नीचे scroll कर कर आएंगे direct आपको यहाँ पर link मिलेंगे link one जो उपर मे दिये गया है आपको इस बाले link पर आपको क्लिक करना है अब आपके सामने इस परकार का dashboard आएगा जहाँ पर आपको सबसे पहले अपना application number फिल करना होगा यह application number जब आपने form भरा होगा उस समय आपको मिला होगा वो application number डालेंगे जो आपका password होगा और date of birth होगा तो date of birth के इस परकार डालेंगे तो किसी का date of birth पांच जनवरी 2002 होगा तो उन्हें 05-01-20000 इस परकार आपको डालना है यह धियान रखेगा बाकी यहाँ पर एक option login का मिलेगा जिस पर क्लिक करेंगे अपने detail को फिल करकर उसके बाद आपके सामने आपका जो admit card है वो खुल कर आ जाता है देखी इस admit card पर आपकी बहुत सारे जनकारी दी गई है पहले आप चाहा है तो यहीं से print इसका ले सकते हैं जो अभी आप देख रहे है यह passport size photo form भरते समय दिया है वो फोटो आपको लेकर जानी है यहाँ पर आपको चिपकाने परेंगे उसके बाद इसमें क्या कुछ ब पर पहुंच जानी है सारे 8 से लेकर सारे 9 बजे क्योंकि इनका first setting में है आपका second ship में होगा तो उसका अलग timing होगा आपको यहाँ पर बताया गया होंगे कि gate बंद होने की timing क्या है और आपको reporting करने की timing क्या है वो आप यहाँ पर देख लेंगे उसके बाद नीचे आएंगे यहाँ पर पूरी guideline आपको दिये गए हैं जिसमें आप पूरी जनकारी देख पाएंगे जैसे admit card जब भी आप download करते हैं तो admit card को सबसे पहले क्या करें एक colorful जो photo copy होता है color photo copy कर वा लीजेगा यह better होता है क्योंकि photo जब मिलान होता हूँ उस समय परसानी नहीं होती है उसके पाद दूसरा काम यह करना है कि इस admit card को आपको print तो करा ही लेना है lemination नहीं करवानी है उसके बाद इसके साथ आपको कोई ID card लेकर जानी है ID card क्या क्या हो सकते तो आपके जो यह voter ID card होता है आपके आधार card होता है उसके अलावे आपके driving license है passport है pen card है या passbook है इन में से कोई भी एक document आप ले जा सकते है उसका photo copy या आप चाहे तो original आप ले जा सकते है इसमें आपको बताये गए कि जो उपर में photo चिपकाने की जगर दिये गए वहाँ पर आपको photo चिपकाने की जरूरत होगी जब आप परिक्षा देने जाएंगे तो भीना अगर आप कोई ID card लेकर जाते हैं तो फिर आपको परवेस नहीं करने दिया जागा जैसे ही आप center पर पहुंसते हैं तो पूरी तरीके साब CCTV के निगरानी में होगे जबी आप जाते हैं परिक्षा देने तो जूता मोजा ये सब जो है पेन कर नहीं जाना है आपको चपल और जो हाप T-set होता है आप अपने अस्तर से भी देख लेंगे जो महतपूर्ण जनकारी था वो हमने आपको बता दिया नीचे जब scroll करेंगे तो और भी आपको यहाँ पर जनकारी दिये गये हैं जो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं और इसका print ले सकते हैं दोस्तों अभी आपने देखा हमने आपक वीडियो मिल रहा होगा उससे देखिए पूरा doubt confusion आपका दूर हो जाएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चैहन